हेलो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करूँगी आपके साथ दाल ढोकली की रेसिपी। कई लोग इसे दाल की दुल्हन भी कहते हैं। तो आज इसे मैं बेहद आसान तरीके और काफ़ी कम समय में बनाने वाली हूँ और खाने में भी तो स्वादिष्ट लगती ही है और इतनी ही पौष्टिक भी होती है। और कभी-कभी हमारा खाने का तो मन करता है लेकिन बनाने का नहीं मन करता, क्योंकि हमें लगता है कि इसे बनाने में हमें काफ़ी समय लगेगा। तो इसी के लिए मैं आज आपको बताने वाली हूँ कि कैसे आप इसे कम समय में बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने मसूर का दाल भिगो लिया है, मैं सिर्फ मसूर के दाल में बनाने वाली हूँ, बहुत अच्छी बनती है इसमें। तो यहाँ पर मैंने आलू को छील के साफ़ कर लिया है और यहाँ पर लगभग मैंने एक कटोरी आटा लिया है, क्योंकि मैं इसे सिर्फ दो लोगों के लिए बना रही हूँ। आप उसके अकॉर्डिंग क्वांटिटी लें। यहाँ पर मसाले जाएंगे जैसे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, इसके बाद जाएगा इसमें नमक। अब ये सारी चीज़ें डाल दी। अब इसमें थोड़ा सा सरसों तेल ऐड करूँगी, इससे बहुत सॉफ्ट बनती है ढोकली, बहुत अच्छा लगता है। ये देखिए। तो चलिए यहाँ पर मैंने एक टमाटर भी लिया है। तो चलिए फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। तो दाल के चढ़ाने के लिए मैंने पानी यहाँ पर बॉईल कर लिया था। तो सबसे पहले इसमें मसूर का दाल जो हमने भिगो के रखा था उसको ऐड करूँगी। तो ये देखिए दाल ऐड हो गया है। अब इसमें थोड़ा सा सरसों का तेल ऐड करूँगी। सरसों का तेल ऐड करने से कलर तो अच्छा आता ही है, साथ साथ जो हमारा कुकर गंदा नहीं होता। ये देखिए, क्योंकि हाँ बाहर नहीं आता। और इस तरीके से हल्दी डाल दिया है, लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है, नमक डाल दिया है, एकदम फटाफट से सारी चीज़ें डाल दी है। आलू दर जो हमने छील कर रखा था उसको भी ऐड कर दिया है। अब यहाँ पर टमाटर जो काट के रखा था उसको डाल दिया। फटाफट से इसको प्रेशर लगा दूंगी। मसूर का दाल है इसलिए बहुत ज़्यादा प्रेशर लगाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक विसल लगाऊंगी कम फ्लेम पर। और ये देखिए टमाटर आप अभी ऐड कर देंगे तो क्या होता है, टमाटर बहुत अच्छे से गल जाता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आ जाता है। तो यहाँ पर सारी चीज़ें मैंने डाल दी है। तो आटा प्रिपेयर करते हैं। आटा का बिल्कुल सख्त डो हमें नहीं रखना, इस तरीके का विस्कर से विस्क कर लेंगे। और देखिए इस तरीके की कंसिस्टेंसी रखनी है, बिल्कुल इस तरीके की, देख रहे हो आप, जैसे बड़ी बनाते हो ना आप, बिल्कुल वैसे इस तरीके से कड़ी बड़ी वाली बड़ी होती है तो कैसे रखते हो आप उसके डो को, तो बिल्कुल उस तरीके से रखनी है यहाँ पर। तो यहाँ पर दाल हो गया है एक विसल में। और ये देखिए, चलिए आलू को निकाल लेते हैं इस तरीके से। तो इसी तरीके से सारे आलू निकाल लिए हैं और यहाँ पर दाल को चढ़ा देना है आपको हाई फ्लेम पे। पानी कम हो या ज़्यादा हो तो आप उसके अकॉर्डिंग अभी ऐड कर दें। उसके बाद यहाँ पर डालना शुरू करें। तो इस तरीके से बहुत ही कम मेहनत है, बिल्कुल बेलने की ज़रूरत नहीं है, फूल बनाने की ज़रूरत नहीं है। बेहद ही आसान तरीके से इस तरीके से बस आटा घोल लेना है। और यहाँ पर अच्छे से बस विस्क कर लो आप आटा, ताकि स्मूथ हो जाए आटा और बहुत अच्छी बहुत सॉफ्ट बनती है। तो यहाँ पे छोटे छोटे प्यारे प्यारे इस तरीके से आपको डालते जाने हैं आटे को।
और बीच बीच में क्या करना है आपको, चलाते रहना है ताकि ना आटा एक दूसरे से चिपके नहीं। और बस ये देख रहे हो सारे जो बन गए हमारे दाल ढोकली इस तरीके से। तो क्या करते हैं बहुत लोग ना इसको इसी तरीके से सिर्फ खौलाते हैं, पर मैं ना यहाँ पर एक विसल लगाऊंगी, इससे बहुत सॉफ्ट बनती है। आप इस तरीके से एक विसल ज़रूर लगाया करो, बहुत सॉफ्ट बनेगी आपकी दाल ढोकली। तो यहाँ पर एक विसल मैंने लगा लिया और तड़के के लिए सरसों, हींग और यहाँ पर साबुत लाल मिर्च और लहसुन की कलियाँ को काट ली थी। तो चलिए देख रहे हो कैसी फूली फूली सी और सारी की सारी दाल ढोकली ऊपर आ गई है। देख रहे कितनी बढ़िया सी लग रही है। तो यहाँ पर चलिए तड़का लगा लेते हैं। तड़का लगाने के लिए मैंने यहाँ पर सरसों तेल डाला है, उसमें ढेर सारा राई डाला है। इसको पकने देंगे। अब इसके साथ साथ साबुत लाल मिर्च, इससे बहुत अच्छी सुंधापन आती है। सरसों, लाल मिर्च, लहसुन की कलियाँ, उसके बाद हींग ऐड करूँगी। ये सारी चीज़ें ऐड कर दी है। तो देखिए यहाँ पर तड़का लग गया है हमारा, कितना बढ़िया सा, देखने में भी कितना बढ़िया सा लग रहा है, देख सकते हो। और एकदम फटाफट से बन जाता है, कोई मेहनत आपको एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत नहीं है इसमें। बस यूँ डालना है और बस छौंका लगा देना है। तो ये देखिए एकदम बढ़िया सी लग रही है दाल ढोकली। और सबसे बड़ी बात, खाने में तो बहुत स्वादिष्ट लगती है, एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट सा लगेगा आपको खाने में भी, बहुत बढ़िया लगेगी खाने में। मेरे घर में तो सबको ये बहुत पसंद है, फूल वाले से भी ज़्यादा सबको यही पसंद है। तो थोड़ा सा घी ऐड करते हैं इसमें और टेस्ट बढ़ जाएगा इसका। इसके साथ साथ मैंने आलू का चोखा और साथ में अचार हो तो बात ही क्या है। तो चलिए बहुत ही आसान और बेहतर तरीके से मैंने बनाया था ये। आप भी अपने घर पर इसको ज़रूर ट्राई करना, एक बार ट्राई करके ज़रूर देखना, बहुत अच्छी बनेगी। और मुझे बताना कि आपकी दाल ढोकली कैसी बनी। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना। Thank you.